Hello and welcome to fun learning. आज हम इस वीडियो में track event के कुछ जनरल और basic रूल के बारे में जानेंगे। अब सबसे पहले देखिए स्टार्ट ऑफ रेसेस। सबसे पहले जो रेसेस का स्टार्ट और फिनिश लाइन है वो वाइट कलर में मार्क होनी चाहिए और जिसकी विड्थ कितनी पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए। हमने पिछली वीडियोस में ट्रैक बनाना अच्छे से सीख लिया था, आप जाके वीडियोस देख सकते हैं। वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा। उसमें भी हमने पढ़ा था कि जो रेसेस के स्टार्ट और फिनिश लाइन होती हैं वो वाइट कलर में मार्क होनी चाहिए। और दूसरा देखिए जो रेसेस होती हैं वो स्टार्ट कैसे होती हैं। इसमें जो स्टार्टर होता है, स्टार्टर रेफरी होते हैं, वो क्या करते हैं, कमांड देते हैं on your mark set and go. अगर पिस्टल है तो पिस्टल को फायर करेंगे, तो जैसे ही पिस्टल फायर होती है तो उस समय पर जो एथलीट हैं वो दौड़ना शुरू कर देते हैं। तो वो जो कमांड होती है वो स्टार्टर कौन सी लैंग्वेज में देगा, या तो वो इंग्लिश लैंग्वेज में बोलेगा या फिर वो अपनी मदर टंग जो लैंग्वेज उसकी होगी उसमें बोलेगा ऑन योर मार्क, फिर सेट एंड जो भी, फिर पिस्टल अगर है तो पिस्टल फायर करेगा। कई बार नहीं होती है छोटे कॉम्पिटिशन्स में तो वहाँ पर गो बोला जाएगा। और एक बार सेट जब बोल देता है रेफरी, उसके बाद एथलीट जो है वो स्टार्टिंग लाइन को टच नहीं कर सकता या उसके आगे ग्राउंड को वो टच नहीं कर सकता अपने हाथ या पाँव से। और अगर ऐसा कोई एथलीट करता है सेट बोलने के बाद, जब यहाँ पर जो फायर है वो शॉर्ट नहीं हुआ होता है, सिर्फ सेट बोला होता है, उसके बाद अगर कोई कॉम्पिटिटर अपने मार्क को छोड़ के जाए, इसको फॉल्स स्टार्ट ही माना जाएगा और इसको क्या बोला जाएगा, वेटिंग द पिस्टल। और इसके लिए एथलीट को डिस्क्वालीफाई भी किया जा सकता है। फॉल्स स्टार्ट के लिए देखिए पहले होता था कि एक चांस दिया जाता है, अब 2010 के बाद से अब रूल चेंज हो गए हैं कि जो एथलीट अगर कोई फॉल्स स्टार्ट करता है तो वो इमीडिएट डिस्क्वालीफाई इसको कर दिया जाएगा, एक्सेप्ट जो कंबाइंड इवेंट होते हैं उसको छोड़कर। उसके अलावा और कौन से रूल होते हैं, कंपटीशन के अंदर सभी एथलीट को बीव्स पहनना इम्पोर्टेंट होता है। दो बीव्स दी जाती है, एक चेस्ट पे और एक बैक पे पहनी जाती है, जिस पे नंबर लिखे होते हैं। सभी एथलीट को ये नंबर पहनना ज़रूरी होता है, बिना नंबर के वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं कंपटीशन में। और एथलेटिक इवेंट्स के अंदर जो शूज़ होते हैं उनके सोल की मैक्सिमम थिकनेस कितनी होनी चाहिए, वो 40 एम एम से ज़्यादा नहीं होने चाहिए और उनकी जो स्पाइक होती है वो 30 एम एम की होनी चाहिए। और कितने स्पाइक्स होने चाहिए शूज़ में, ये 11 स्पाइक हो सकते हैं, 11 से ज़्यादा स्पाइक्स नहीं होने चाहिए। फिर उसके बाद हम लेन्स के क्या रूल होते हैं, लेन इन्फ्रिंजमेंट क्या होता है। जैसा हमने ट्रैक मार्क करते टाइम भी पढ़ा था, जो स्प्रिंट रेसेस होती हैं, शॉर्ट डिस्टेंस रेसेस होती हैं, उन उनके अंदर खिलाड़ियों को अपनी ही लेन में दौड़ना होता है।
अगर कोई एथलीट जानबूझकर कोई एडवांटेज गेन करने के लिए अपनी लेन से बाहर दौड़ रहा है तब उसको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। लेकिन अगर कोई खिलाड़ी अपनी लेन से बाहर दौड़ रहा है, स्ट्रेट दौड़ रहा है और उसको कोई भी मटेरियल एडवांटेज यहाँ पर नहीं मिल रहा है और ना ही कोई दूसरा एथलीट इससे इफ़ेक्ट हो रहा है, तब उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। और कोई भी खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को धक्का नहीं दे सकता या कोई फोर्स नहीं कर सकता कि वो अपनी लेन से बाहर दौड़े। अगर कोई खिलाड़ी जानबूझकर ऐसा कर रहा है, उसको कोई एडवांटेज मिल रहा है, तब उसको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। इसमें भी सेम वही चीज़ है, अगर कोई भी एडवांटेज नहीं मिल रहा है ऐसा करने पर, तब उसको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। फिर नेक्स्ट है ऑब्स्ट्रक्शन। अगर किसी इवेंट के अंदर कोई खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को दौड़ने से रोक रहा है, उसके मार्ग में बाधा बन रहा है, तो वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है। लेकिन अगर किसी एथलीट या टीम को इवेंट के दौरान अनइंटेंशनली ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, अगर जानबूझकर ऐसा नहीं किया जा रहा है, तो तो रेफरी द्वारा से इवेंट को करवाएगा, चाहे वो एक के लिए हो, चाहे कुछ के लिए हो या फिर सभी के लिए हो। अगर जानबूझकर कोई ऐसा करता है तो वो डिस्क्वालीफाई भी हो सकता है। फिर है, अगर कोई खिलाड़ी अपनी इच्छा से ट्रैक को छोड़कर जा रहा है तो वो रेस को कंटिन्यू नहीं कर सकता, तो उसको क्या बोला जाएगा, डीएनएफ दे दिया जाएगा, did not finish. और अगर वो खिलाड़ी फिर दोबारा से रेस में आने की कोशिश करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट है टाइम बिटवीन द राउंड. अब दो राउंड के बीच में कितना टाइम होना चाहिए। अगर रेस जो है वो 200 या 200 तक की होती है तो 45 मिनट का टाइम होना चाहिए दो राउंड के बीच में। और रेस अगर 200 से 10,000 के बीच में हो तो 90 मिनट का टाइम होना चाहिए। और 10,000 से ऊपर की दौड़ें होती हैं तो वो सेम डे के अंदर नहीं होती हैं। फिर नेक्स्ट हम कार्ड्स के बारे में देखते हैं कि कौन से कार्ड दिए जाते हैं track and field event के अंदर। इसमें येलो कार्ड दिया जाता है वार्निंग के लिए। कॉम्बिनेशन इवेंट्स के अंदर कोई फॉल स्टार्ट होता है तो yellow and black diagonal card दिखाया जाता है। फॉल फिर रेड कार्ड होता है, ये डिस्क्वालिफिकेशन कार्ड होता है। और एक इसमें ग्रीन कार्ड होता है जो कि टेक्निकल फॉल्ट के लिए होता है, इसमें कोई भी एथलीट को पनिश नहीं किया जाता है। और इसके अलावा फ्लैग्स के बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें रेड फ्लैग होता है जो स्टार्टर दिखाता है, और एक इसमें येलो फ्लैग होता है जो कि अंपायर के पास होता है, अंपायर इसको दिखाता है अगर कोई भी नियम टूट रहा हो तो। और एक फ्लैग होता है, ये भी होता है स्टार्टर ऑफिशियल्स के पास, स्टार्टर इसको दिखाता है। फिर track and field event में Official कौन-कौन से होते हैं, इसमें बहुत सारे Official होते हैं, इस तरह से कैटेगराइज किया गया है। इसमें मैनेजमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, जूरी और अपील्स Official होते हैं, कंपटीशन ऑफिशियल्स होते हैं और एडिशनल Official होते हैं। तो मैनेजमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, इनके अंदर कौन-कौन से होते हैं, इसके अंदर पांच कैटेगरी होती हैं। एक तो कंपटीशन डायरेक्टर होता है, एक इसमें मैनेजर होता है, टेक्निकल मैनेजर होता है एक, और फिर एक इसमें कॉल रूम मैनेजर होता है।
फिर एक या एक से ज़्यादा टेक्निकल डेलीगेट्स होते हैं, इनको आई ए ए एफ भेजती है निरीक्षण करने के लिए टेक्निकल डेलीगेट्स को। दूसरा जूरी ऑफ अपील्स के अंदर कौन कौन से होते हैं, अगर कोई प्रोटेस्ट होता है तो उनका निर्णय लेती है जूरी ऑफ अपील। इसमें तीन, पाँच या सात मेंबर होते हैं। इसमें एक चेयरमैन होता है, एक सेक्रेटरी होता है और चेयरमैन जो है वो आई ए एफ का सेक्रेटरी जनरल होता है। फिर थर्ड है कंपटीशन Official, इसको हम आगे करेंगे। फिर चौथा है एडिशनल Official, इसमें एक या एक से ज़्यादा अनाउंसर होते हैं, इस या एक से ज़्यादा स्टैटिशियन होते हैं और तीसरा इसमें एडवर्टाइजिंग कमिश्नर होता है एक, और एक या एक से ज़्यादा डॉक्टर्स होते हैं। अब हम देखते हैं ये जो तीसरा कंपटीशन ऑफिशियल्स थे, इसमें रेफरी होता है track event के लिए, फील्ड इवेंट के लिए, कंबाइंड इवेंट के लिए एक या एक से ज़्यादा। स्टेडियम के बाहर जो इवेंट्स होते हैं उनके लिए एक या एक से ज़्यादा रेफरी होते हैं। Track event के लिए एक चीफ जज होता है, तीन या तीन से ज़्यादा जज होते हैं track event के लिए, और फिर फील्ड इवेंट के लिए एक चीफ जज होता है और तीन या तीन से ज़्यादा फील्ड इवेंट के लिए जजेस होते हैं। फिर उस तरह से चीफ जज होता है walking event के लिए जो स्टेडियम के अंदर होते हैं, और walking event के लिए पाँच जजेस होते हैं स्टेडियम के अंदर। फिर जो स्टेडियम के बाहर walking event होते हैं उसके लिए एक चीफ जज होता है और एक जज होता है walking event के लिए स्टेडियम के बाहर। और वॉकिंग कंपटीशन के लिए एक रिकॉर्डर होता है, वार्निंग Official होते हैं, पोस्टिंग बोर्ड ऑपरेटर्स होते हैं, फिर चीफ अंपायर होते हैं track event के लिए, फिर अंपायर होते हैं track event के लिए तीन या तीन से ज़्यादा, फिर चीफ टाइम कीपर हो गया, टाइम कीपर हो गया, स्टार्टर है, रिकॉलर है, स्टार्टर असिस्टेंट है, लैब स्कोरर है, कंपटीशन सेक्रेटरी है एक या एक से ज़्यादा। फिर नेक्स्ट इसमें एक या एक से ज़्यादा मार्शल होते हैं, एक या एक से ज़्यादा विंड गेज ऑपरेटर होते हैं, फिर चीफ फोटो फिनिश जज होते हैं एक या एक से ज़्यादा, और फोटो फिनिश जज और असिस्टेंट फोटो फिनिश जज होते हैं दो, और मेजरमेंट जजेस होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए एक और एक से ज़्यादा, फिर कॉल रूम जज होते हैं एक या एक से ज़्यादा, और लास्ट मार्कमैन होते हैं दो से तीन। तो इतने सारे Official होते हैं एथलेटिक इवेंट्स को करने के लिए। इस तरह से हमने एथलेटिक इवेंट के लिए कुछ जनरल रूल कर लिए। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट पहुंचती रहे।